नेक्स्ट क्वेश्चन छे बारतिय स्वतंत्रता संगराम बा गुजराती स्त्री आजादी लड़वाई आओए बजवेली बुमीकाव पर मतलब गुजराती विमेन फ्रीडम फाइटर्ज इन इंडियन फ्रीडम स्ट्गल तो एक सवती पेलू नाम याद आवे छे उशा बेन महतानू आठ वरशनी उमर थी आजादीनी लड़ाई मा लागी गया था साइमन गोबाईक वड़वाँ एमनू पेलू आंदोलान अतू पच्छी सिविल डिसोविडियन्स मुमेंट सवी नई कानून भंग आंदोलन जे हतू एमा अंगरेजों एक नियम कईरो तो के मिठू फक्त अंगरेजी सरकाराज बनावी शक्षे तो गांदी जीये त्यारे आहवा नाई पूतू लोको ने के अंगरेजों ने या ज्यापन मिठू वही तिया थी जई अन्ने चोरी आओ अन्ने पच्छी वे चो बजार मा तो एक काम पण आमने कईरू तू उशाबेन महता है अन्ने सिक्रेट कॉंग्रेस रेडियो एक चलाई वो तो भारत छोड़ू आंदोलन मा जे चल्लू आंदोलन नतुएमा बिजू नाम चे कस्तूर्वा गांदी अपड़े बुलीजना शक्या क्यारे केवडू मुटू बलिदा नतुएमनू अफरीका ती लही अन्ने त्यां पण गांदी जीनी साथे पड़ चायानी जेम चायला कंदे से कंदा मिला के आखी थूआउट अमनी जर्नी मा रया चे साथे अन्ने अफरीका माई जेल मा गयला था भारत मा पण जेल मा गयला था अने कदा जो कस्तुर्वा गांदीनो सपोट अडलो न विड़ो वोत तो गांधी जी आटला कारियों न करी शेकाऊथ जेवी रीचे गांधी जी माटे कस्तुर्वा गांधी छे जेंपल चायो बनीने चाई ला था एविज रिते सर्दार पटेल माटे एमना दिकरी छे मनी बेन पटेल खुब बज साधू जिवन जिवेला अने आप बन्ने स्त्रियोंनू सौथी मोटू योगदान तो ही के इसमय मा तमें कल्पना करी शको छो आथी सो वरश प्लस ना पेलाना समय नी के ज्यारे स्त्रियों नुकरी करवा नती जाती गर्मा थी बार अने एमा स्वतंतरता संग्राम मा स्त्रियोंने जोडवी होई तो जे आगेवानों चे जे लीडर्स चे एमना गर्नी स्त्रियों साते होई तो जथाई शके जो एमना गर्नी स्त्रियों गर्मा होई अने एलोको पोते बदा ने के वाईयो बेनो बदा आवो अंदोलन मा तो कतनी करनी मा फरकोई तो नो चाले तो बार्डोली सत्यागरती आमनी मणी बेननी शरुआत थाई ती अंदोलन मा 1928 मा जे सत्यागरत थाई उतु अने त्यां एमने बेब बिजा बेनो नो सहाईता मड़ी थी मिठू बेन पेटीट अने बक्ति बादेशाई अने आतरने बेनो एटला मोटिवेट कही रहा के बार्डोली सत्यागरत एक वो सत्यागरत थे वारत नाईति आसमा जे मा पुरुशो करता स्त्रियोय वदू भूमी का बजवी थी वदू स्त्रियोय भागली दो तो त्या थीज वलब्बाईने सर्दार पटेलनो विरूद मैडू ख्यालत चे आपने एक बिजो सत्यागरत राजकोट सत्यागरत जे 1938-1940 मा थयो तो राजकोट ना एक राजानी खिलाफ थयो तो तो कस्तुरवा गांधी ये लीड पकड़ी थी एमा अन्ने एम नी तब्यत खराब थे येले मनी बेन एमने साथ ते वाई बाता अन्ने अंग्रेज सरकार एक ओडर फर्माई वो के बनने ने अलग-अलग करी दो एटले शक्ती गटी जाए लोको नी तो एनी खिलाफ मनी बेन पोते उपपास उपर उतरा आन्ने पची अंग्रे जोई ओडर पाचो खेचो पेड़ो आन्ने सत्यागर चायलो तो पड़तो मुको पेड़ो तो अधूरे थी एक चांस मड़से तो एना उपर एक अलग थी वीडियो बनाऊ शू राजकोड ना सत्यागर उपर मनी बेननी पची नी करियर पन खुब सारी आती आजादी पची पन शरुआत मां कॉंग्रेस मां एक्टिव रहेला आता पच्छी इनदीरा गांधी साथे खाटू पलड़ू तो एटले कॉंग्रेस ना जेबे फाटा पड़ेला फाटा मां जोड़ाया था लड़ाता कॉंग्रेस नी खिलाफ और पच्छी जनता पाटी मां जोड़ाया था यहमनू छली कारकिरदी मां एटले मतलब कई शाको तम्हेक है एक्ट लियु अथा आंदोलन मापोतानी इच्छा थी अथा एक्ट लियु आता एण पचीनु एक नाम चे इंदुमती बेन शेथ नु इंदुमती बेन चिमनलाल शेथ पिताजी चिमनलाल अमीर व्यक्ति अता अने बहु नानी येज गुजरी गया था तो एमने पोतानी एक विल करता गया था के मारों जेपन पईसा छे बदा शिक्षन कारिया माजो पराई तो आमनों इंदुमती बेननू स्तरी शिक्षा माटे खोब मोटू योगदान रहेलू एमने शरुआत ज करीती गुजरात विद्या पीठ मा अध्या पक्ती पची ओगणी सो चववीस मा अमदावादनी सी एन विद्या विहार मा शिक्षक रहेला चे बेनोना उतकर्ष माटे व्यावसाई तालीम अप्पा वोकेशनल एजुकेशन अप्पा माटे एक समुन्नती ट्रस्ट नी स्थापना करीती है बेनोने रोजी रोटी अप्पा माटे महीला मुद्राना लाई शरु केरू थू पच्छी ग्रामोद्दार नारी उतकर शेबदा उपर काम केरू थू औरने एक खादी मंदिर बनाई भू थू अमदावादमा औरने गांधी जीनों एक आहवान अतू के तमें बिजू काई ना करी शको आजादी माटे तो काई नी गरे बेठा खाली खादी कातो तो पण तमें भारतनों रूपियों अंग्रे जो पासे जतो अटकाव सो तो पण तमें आजादी नी लडाई माँ काम करो थू तो एना मटे आमणे खादी मंदिर नी शरू आत करी थी असहकार आंदोलन भारत चोड़ों आंदोलन माँ जेल बगवेला छे 1942 माँ कोमी रमखाण फाटी निकड़ा ता त्यारे रमखाणों चालता ता रायट्स चालता ता ये साइट उपर जय अन्ने शांती करावी ती आमने 1904 माँ मुंबई माँ धारसबा माँ बिन हरीफ चूटा आया ता ये पोलिटिकली पन एक्टिव थाई गया ता पची अन्ने आजादी पची पची पन 1902 मा ज्यारे गुजरात ने मुंबई माराष्टबे एक कमबाइंड राजी आतू बंबे स्टेट करी नातू तो ए बंबे राजीयना शिक्षाण मंत्री आता पची 1912 मा गुजरात राजीयना शिक्षाण मंत्री बनाता 1927 मा ज्यारे महा गुजरातां दोलन चालतू तू त्यारे पन एमने एक हिंसक टोडाने समझावा ग्याता एमने खूब मार पेड़ो तो लोई लोहान था इज्याता तो खूब सारू वेक्तितु आतू एवाईवा लोकोये योगदाना पेलू छे क्याल पन नाती बनावाम अथी आउतू बदावीशे एक बिजु नाम चे डांग ना दिदी तरीके प्रक्याचे पुर्णी मा बेन पकवासा त्यारे एमना एक दिकरी बहु फेमस चे सोनल मान सिंग शास्त्रीय नृत्यमा खूब नामना मेडवेली चे त्यारे राज्यसवाना सांचत चे तो तो सवती पेला लिम्डी मा एक सत्यागरम मा एमने भागली दोतो एना पच्छी दांडी मार्च मा भागली दोतो एमने अड़ा रजवरश्ना ता दांडी मार्च मा भागली दोत्यारे औने त्यां जेल मा गया था औने ये जेल मा कस्तूर्बा गांधी पन एमनी साथे आत अने त्या पुरुणिमा दिद्धी एक कस्तूर्बा गांधी ने इंगलिश सिखड़ाए वोतु। पच्छी कस्तूर्बा येमने योग ने आत्मरक्षा, सेल्फ डिफेंस सिखड़ावे लुवतु। तो खुब सारी वस्तू कई शाकाएं। येना पच्छीनुएक नामचे पेरिन केप्टननू। दादा बाइन नवरोजी ना पुत्री हाता, पवत्री हाता। कच्छ मा जन्मध हैलो येमनो, ग्रेजुएशन करेलो येमने पेरिस मा थी। अने पेरिस गयाता, त्यारे मेडम विखाजी कामाना संपर्क मा आई वाता। अने इंगलेंड थी सावरकर जी दे, वीर सावरकर जी येमने केवाई छे। येमना सावरकर नी जेल मा थी बगडवामा पड येमनो थोड़ोग रोल हतो। पचि 1910 मा इजिप्षियन नेशनल कॉंग्रेस मा येमने भागली दोतो। सावरकर ने विखाजी कामा साथे। भारत पाचाएवा 1911 मा त्यां गांधी जी ने मिलाए परिन बेन केप्टन। अन्ने त्यां पचि गांधी जी ना विचारू थी प्रभावित्तया। 1911 मा एक राष्ट्रियस त्री सभा नी स्थापना करवाल मा येमने मदद करी थी। 1913 मा बंबे प्रुविंशल कॉंग्रेस कमेटी जे कॉंग्रेस नी जे स्थानिक कमेटी होती। दर एक राज्यवार कमेटी होती। एना अध्यक्ष चूटाया था। आने पेला वुमन प्रेसिरेंट था। Civil Disobedience मुवमेंट मा भागली दोतों जेल मा पन गया था। असकारांदोलन सवीने कानून बंग मा। अने पच्छी एक गांधी सेवा सेना ना ए जनरल सेक्रेटरी महसाचीवपन रहेला छे। अने आजादी पच्छी ज्यारे पेला पदम संभान शरू था। या त्यारे पेल्लू जोग्णी सो चोपन मा जेमने पदम श्री मडेलू अतु। पेला आज वर्षे। अने पच्छी नुएक नाम छे चुस्तरूपे गुजराती ना कई शको तमें। पाण आम गुजराती बाशा बोलता आप जन मेला मुंबई मा आने त्यारे ज्यारे बंबे स्टेट अतु। बंबे प्रेसेडन्सी आती आजाधी पेला तो गुजराती बंबे प्रेसेडन्सी मा जाओतू तु। आजाधी पच्छी पन ओगनिश्व साइट सुधी तो बंबे स्टेट अतु गुजरात। तो मेडम कामा, मेडम भिखाजी कामा, लंडन मा इंडियन होम रूल सुसाइटी नी फाउंडेशन करवा मा इमनो हाथ हतो उगणी सो पाँच मा पच्छी ए पैरिश शिफ्ट धाई गया था अंगरे जो है अमने कंडिशन आई खी थी है के तमने भारत तो जावा दाई है जो तमें आजादी ने लगती कोई काम भाग नहीं लियो एवी रिटर्न हमा अमने बाहें दरी आपो तो यमने नोल ली दी पच्छी ए पैरिश शिफ्ट था या था तियां यमने पैरिश इंडियन सोसाइटी नी स्थापना करी रिए थी पच्छी एमने बे वीकली शरू कई राता चापता ही बे मेगेजीन शरू कई राता एक नू नामचे बंदे मातरम अंग्रेज वे बंदे मातरम उपर बैन लगाई बोतो यटले बिजी मेगेजीन नामचे मदन स्तल्वार मदनलाल दिंगरा जे मने एक अंग्रेज ओफिसर ने मारी नाई खाता तो मदनलाल दिंगरा ने तियां फासी थाइती तो एना एक प्रतिकार शवरू अने आ मेगेजीन फ्रांस ठी पंडिचेरी आउता, फ्रेंच कोलोनिय ठी पंडिचेरी और पंडिचेरी थी भारतमा गुशाडवामा आउता अने ये बहुत इंट्रेस्टिंग गतू अने ये मने भारत नोजे जण्डो छे ए विदेश मा फर्काव नारा प्रतम हताए डिजाइन कई रो तो मेडम भिकाजी कामा आने सावर करे बनने मड़ी ने पच्छी एमा थोड़क मोडिफाई मोडिफाई थाता थाता त्यारे आस्वर उपाईबू छे जंडारूं तो आटलीस्त्रीयो ना योगदान रहेला छे ओके ओची जानकारी होई छे आपने लोको ने योगदान विशे तो खाबर होवी जोई हाँ टेक्स्टबुक में बदू बणावू जोई या लोको विशे